राजनीति में कब जाएँगे या नहीं जाएँगे ओझा सर?
नहीं, राजनीति तो कहते हैं ना लोगों के शरीर में पॉजिटिव बी पॉजिटिव वो पॉजिटिव, ऐसे मेरे शरीर में राजनीति पॉजिटिव का ब्लड बहता है।
हाँ।
शौक है मेरा, मतलब जो मेरे दिल में बात धड़कती है कि politics करनी है।
हाँ। हाँ। हाँ।
24 में मैं टिकट मांग ही रहा था प्रयागराज से, बीजेपी से, बीजेपी से मांग रहा था।
कहाँ से? बीजेपी से। फिर?
फिर उन्होंने कहा ठीक है विचार करते हैं, दिया नहीं। उन्हें कुछ नेताओं ने मुझसे कहा कि आप कैसरगंज से लड़ जाओ, पर कैसरगंज से मुझे लड़ना है, मुझे लड़ना प्रयागराज से था। फिर मैंने congress से कहा कि मुझे अमेठी से दे दो।
अच्छा।
जब वहां से लगा कि नहीं होगा तो मैंने कहा मुझे अमेठी से टिकट दे दो। तो शुरुआत में तो लोग तैयार थे, फिर दो दिन बाद पता नहीं जो भी हुआ हो, लेकिन
कि, किशोरी लाल शर्मा को दिया ना वहां से तो।
किशोरी लाल शर्मा जीते भी वो।
हाँ हाँ।
फिर
अच्छा मतलब बीजेपी congress आप कहीं से भी तैयार लड़ने,
हाँ, मेरे सीट्स कंफर्म, मतलब मुझे कुछ सीटों से लड़ना था, पार्टियों से कोई सीटें थी, जैसे अमेठी एक सीट थी, प्रयागराज सीट थी।
पार्टियों से कोई प्रेम नहीं है ऐसा। अच्छा।
फिर बहन जी मुझे, उन्होंने कहा कि आप हमारी पार्टी से लड़े।
कहाँ से?
ये मैं उनको थैंक यू बोलूँगा इस बात के लिए।
हाँ।
विश्वनाथ पाल जी उनके प्रदेश अध्यक्ष हैं, तो उन्होंने कहा कि बहन जी चाहती हैं अगर आप चाहें तो आप हमारी टिकट से फूलपुर से चुनाव लड़ दें।
हाँ।
और ये उनका खुला ऑफर था, ना उन्होंने मुझसे कुछ कहा, ना मांगा, ना कोई बात की। जैसे लोग बोलते हैं ना कि वो पैसा मांगती, कुछ नहीं।
हाँ ओके।
उन्होंने कहा मैन पावर, मनी पावर जो भी होगा हम आपका सपोर्ट करेंगे, आप फूलपुर से लड़ सकते हैं। तो इस मंच से मैं उनको अपनी तरफ से व्यक्तिगत तौर पर सहृदय से धन्यवाद देना चाहता
बीएसपी से लड़ते तो हार जाते, एक भी सीट नहीं आई। अच्छा ही किया आपने वो तो।
हूँ। लड़ाई में हार जीत नहीं माने रखती, यही तो जीवन का सबसे बड़ा।
अरे चुनाव आदमी लड़ता है किस लिए है? लोकसभा जाने के लिए तो लड़ता है।
मैं ठेकेदार थोड़ी हूँ, मैं तो शिक्षक हूँ, मैं तो सुधार अनुभव नहीं, मैं तो लड़ना चाहता हूँ, लड़ाई होनी चाहिए।
तो आप अनुभव के लिए लड़ना चाह रहे थे चुनाव? हाँ हाँ
हाँ, मेरे लिए ये माने ना, अरे कोई गारंटी है कि मैं उनतीस में लड़ूंगा तो जीत ही जाऊंगा।
हाँ।
बहुत सारे लोग चुनाव लड़े, चार चार पांच पांच चुनाव हार गए, लड़ते रहे। चुनाव में ये कोई कंफर्मेशन नहीं होती कि आप जीतेंगे ही जीतेंगे, लेकिन होता ना कि कम से कम आप लड़े तो कहीं से, आप आगे आए। आप
कैसरगंज लड़ लिए होते तो लोकसभा चले जाते, जीत गए बृजभूषण शरण सिंह के बेटे वहां से।
<laughs> कैसरगंज से मुझे लड़ना नहीं था। मेरी माता जी, अगर मैं वहां से लड़ जाता तो मुझे अपने पेरेंट्स में से किसी को खोना पड़ जाता, क्योंकि मेरी माता जी ने मुझसे कहा भैया हम हाथ जोड़े, भैया भैया वहां मत जाना, भैया बाकी चाहे जो कर, अब जो भी उसके पीछे वजह हो, लेकिन अरे मैंने उनसे कहा आप चिंता ना करें, मैं नहीं लड़ूंगा।
हाँ। अच्छा। ओके। और प्रयागराज से लड़े होते तो?
वो फाइट देते, अच्छी फाइट देते, ऐसा नहीं हम भी खेलते अपना, हम भी लगाते।
हम्म,
वो भी रेवती रमन सिंह के बेटे जो हैं वो भी पुराने नेता हैं, अच्छे नेता हैं, जीत के भी आए, तो दम तो उनके पास भी है।
हाँ हाँ।
तो हम, मैं उनको ऐसा नहीं है कि ओपन फील्ड देता, तो मैं टक्कर जरूर देता उनको।
ओके। इस बार सीटें कम बीजेपी की क्यों हो गई? सिर्फ अहंकार वाला आपको लगता है या फिर कुछ और भी वजह है?
कोरोना का जो वैक्सीन वाला मुद्दा उठा उससे लोग बहुत दुखी हुए।
कई सारे फैक्टर थे, कोई एक फैक्टर, अहंकार तो एक फैक्टर है ही, संविधान वाला फैक्टर था।
संविधान वाला फैक्टर था। हाँ।
प्लस जब वो कोरोना कोवैक्सीन वाली बात उठी, कोविशील्ड, कि भैया कोविशील्ड से लोग मर रहे हैं, उससे मैंने लोगों में बड़ा गुस्सा देखा, भय देखा, लोग डर गए तुरंत कि अरे सरकार ने तो कहा कि हम लगाओ।
हाँ।
अच्छा, कोविशील्ड चूंकि फ्री में थी तो बहुत लोगों ने लगवाई। उस चुनाव के दौरान जो लोगों में डिप्रेशन पैदा हुआ कोविशील्ड की वजह से, तो लोग थोड़ा सा दुखी तो थे ही।
ओके।
अब जैसे मुझे पता है ये ग्लास आपका है और मुझे, मैं कह रहा हूँ पूरी दुनिया से कि अरे ये ग्लास तो मैं ले ही लूंगा, तो आपके मन में एक बात आएगी ना दे बेटा तो, हाँ मतलब हमें तो कहना है ना कि अरे भाई साहब चाहेंगे तो मैं ग्लास ले ही लूंगा, तो आपके मन में बात आएगी अच्छा दे दे यार।
अच्छा, वोट हमारा। हाँ। हाँ। ठीक है यार, दे दे। हाँ।
जनता से ऐठनबाजी नहीं, इस जनता से जिसने भी ऐठनबाजी दिखाई तो इंदिरा गांधी को भी पटका जनता ने।
हाँ।
इस जनता ने किसी, ये भारत की जनता की एक अदा तो मुझे बहुत पसंद है कि जिसने भी ऐठनबाजी दिखाई वो कोई भी हो।
हाँ।
अखिलेश जी गए कुंडा में, बोले कुंडा में कुंडी लगा देंगे, जबान राजा की नहीं थी।
हम्म।
इन्होंने भी तो कहा आप राजा हैं, सीएम रहे हैं, तो आपके शब्दों की गरिमा होनी चाहिए, आप ऐसे नहीं बोल सकते। जनता ने इनको भी दिखाया। तो जो इस देश की जनता की एक बहुत गंदी है, वो बाकी कुछ समझे ना समझे, उसको अगर ऐठन दिखाई पड़ा तो चाहे भगवान का हो उसे बर्दाश्त नहीं करती है।
हाँ।